नमस्ते दोस्तों, आने वाला हफ्ता हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात हम लोगों का बजट आने वाला है। ये बजट में हम लोगों को किस तरीके का मोमेंटम एक्सपेक्टेड है इसको जानने की कोशिश करेंगे। और जो एक फरवरी का दिन है वो एक फरवरी का दिन हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इसके पीछे का रीज़न है कि सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर हम लोगों का वीकली एक्सपायरी रहेगा तो मोमेंटम उसकी वजह से भी रहेगा। सेकंड इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पर इस दिन हम लोगों को बजट सेशन देखने को मिलने वाला है और अमेरिका में जो फेडरल रिजर्व का मीटिंग चलेगा वो 30 से 31 की जनवरी के बीच में चलेगा और उसका जो नतीजा निकल के आएगा वो 31 रात को हमारा मार्केट क्लोज हो जाने के बाद निकल के आएगा। तो उसका इफेक्ट हम लोगों को जो देखने को मिलेगा वो एक फरवरी के दिन देखने को मिलेगा। तो एक फरवरी हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट डे होने वाला है। उससे पहले तीन चार दिनों में किस तरीके का मोमेंटम होगा वो डिपेंड रहेगा कि मार्केट में जो अभी क्वार्टर थ्री सीजन रिजल्ट का सीजन चल रहा है वहाँ पे जो मिक्स रिजल्ट आ रहे हैं वो मिक्स रिजल्ट को मार्केट किस तरीके से इंटरप्रेट करता है और जो एफ आई आई की तरफ से सेलिंग होती जा रही है वो कब रुकने वाली है, कौन से लेवल के ऊपर आकर मार्केट एक सपोर्ट ले सकता है, ये सभी <coughs> सभी बातें इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप सीखने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मार्केट का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो वीकली चार्ट लगाया हुआ है। जैसा कि हम लोगों ने कंक्लूड किया हुआ था कि मार्केट में जो एक अपसाइड का मोमेंटम चल रहा था वहाँ पे मार्केट में एक बेरिश इनगल्फिंग कैंडल पैटर्न बनाया हुआ है, तो ये अपट्रेंड को यहाँ पर पॉज कर देगा और उसके बाद मार्केट में एक डाउन साइड का मोमेंटम एक्सपेक्टेड है। अब ये डाउन साइड का मोमेंटम नीचे में कहाँ तक आ सकता है, तो यहाँ पर हम लोगों को जो गैप दिखाई दे रहा है ये गैप हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह काम करेगा। ये गैप की तरफ जब मार्केट आएगा तो यहाँ से बाउंस बैक हम लोग एक्सपेक्टेड कर सकते हैं। तो हमारे लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का जोन जो निकल करके आ रहा है वो 20,400 से लेकर 500 की लेवल तक आ रहा है। अगर हम लोग डेली चार्ट में जाते हैं तो डेली चार्ट में आपको कौन से पॉइंट के ऊपर फोकस करना पड़ेगा पहले उसको समझने की कोशिश करते हैं। मार्केट में ये जो बजट आने वाला है ये बजट पॉइंट ऑफ व्यू से अभी मार्केट को आपको समझना पड़ेगा क्योंकि इसी के ऊपर आने वाला मोमेंटम डिपेंड रहेगा। सबसे पहली बात ये जो है ये 2024 का बजट है वो इंटरिम बजट है। इंटरिम बजट मतलब यहाँ पर इसके बाद लोकसभा के इलेक्शन होने वाले हैं, तो इस बजट में कुछ भी हम लोगों को लॉन्ग टर्म के हिसाब से ज़्यादा कुछ प्रोविजन देखने को नहीं मिलेगा। जो भी हम लोग <coughs> हम लोगों को देखने को मिलेगा वो शॉर्ट टर्म पॉलिटिकल अनाउंसमेंट रहेंगे जनरल पब्लिक को खुश करने के लिए। तो जो एफ I I है वो एफ I I इसकी वजह से भी चिंतित है कि यहाँ पर हम लोगों को लॉन्ग टर्म रिफॉर्म के बारे में ज़्यादा कुछ गवर्नमेंट की तरफ से बड़ा पॉलिसी आएगा ऐसे लग नहीं रहा है। इसकी वजह से भी एफ I I अपना मार्केट में से पैसा निकाल रहे हैं। बीच में हम लोगों को इस वाले दिन जो खबर आई थी कि सेबी के नए रूल की वजह से पैनिक हो रहा है, तो वो कुछ हद तक सही थी, लेकिन बाद में उसका इफेक्ट निकल गया। अभी मार्केट एक बेस बनाने की यहाँ पर कोशिश कर रहा है। जैसा हम लोगों ने प्राइस एक्शन थ्योरी के हिसाब से डिस्कस किया हुआ था कि मार्केट में एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल यहाँ पर क्रिएट हो रहा है क्योंकि इसी लेवल से एक स्ट्रॉन्ग बाइंग हम लोगों को देखने को मिला था। मार्केट उसी लेवल पर आकर बेस बना रहा है, लेकिन ये बेस जो है एक रेंज बाउंड मोमेंटम में कन्वर्ट होने की सबसे ज़्यादा आशंका है क्योंकि इसके पीछे का प्राइस एक्शन के पीछे का साइकोलॉजी आपको समझना पड़ेगा। अभी मार्केट यहाँ पर रेंज बाउंड मोमेंटम हम लोगों को क्यों दिखा रहा है, क्योंकि इसलिए दिखा रहा है कि जो बड़े बड़े प्लेयर है, बड़े प्लेयर यहाँ पर मार्केट में पैसा नहीं लगाना चाहते। उसके पीछे का रीज़न है, सबसे इंपॉर्टेंट बात हमारा बजट आने वाला है, बजट की वजह से क्लैरिटी नहीं है। सेकंड एफओएमसी का जो मीटिंग है, मतलब फेडरल रिजर्व का अमेरिका का जो मीटिंग है, उसमें पॉलिसी क्या आ जाएगा ये क्लियर नहीं है। तो ये दोनों वजह से मार्केट वेट एंड वॉच की मोड में है, तो हम लोगों को भी इनके हिसाब से काम करना पड़ेगा। तो हमें एक बात बात कंक्लूड हो गई कि आने वाले कुछ दिनों में मार्केट थोड़ा सा रेंज बाउंड रह सकता है एक फरवरी से पहले, क्योंकि वहाँ पर बजट के सेशन का वेटिंग मार्केट करेगा। अभी ये रेंज बाउंड रहेगा तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल कौन से रहेंगे, तो नीचे की साइड में हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल निकल करके आ रहा है वो एक्चुअल में एक सपोर्ट जोन बना हुआ है। जिस सपोर्ट जोन से एक स्ट्रॉन्ग बाइंग स्टार्ट हुआ था वो हमारे लिए सपोर्ट की तरह काम करेगा। और ऊपर की साइड में मार्केट ने एक रेजिस्टेंस जोन बनाया हुआ है। अभी आपको गिफ्ट निफ्टी जो मोमेंटम दिखा रहा है वो गिफ्ट निफ्टी का मोमेंटम कभी भी चेंज हो सकता है। तो हमारे लिए जो ऊपर की साइड का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल जो निकल करके आ रहा है वो 21,500 के करीब का निकल करके आ रहा है और नीचे की साइड में 21,200 के करीब का निकल करके आ रहा है। तो ये 300 पॉइंट का जो मोमेंटम है ये रेंज बाउंड जोन रहेगा। तो आने वाले दो तीन दिनों में मार्केट इसी दायरे में घूमने की आशंका है। मार्केट आपको मोमेंटम कब दिखा सकता है, आइदर इस लेवल को अपसाइड की तरफ या इस लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करेगा तो हम लोगों को मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो मंडे के दिन कहाँ पर आपको बेस्ट अपॉर्चुनिटी मिल सकता है इसको समझने की कोशिश करते हैं। अगर मंडे के दिन मार्केट जो है वो मार्केट गैप अप के साथ खुलता है, गैप अप का जो लेवल रहेगा वो हम लोगों को थोड़ा सा जोन की तरफ से सोचना पड़ेगा। ये जो लेवल है ऊपर की साइड में 21,450 से लेके इक्कीस हज़ार चार सौ बयासी का जो लेवल है ये एक रेजिस्टेंस जोन निकल करके आ रहा है। तो यहाँ से मार्केट जो है वो एक रिवर्सल का मोमेंटम हम लोगों को दिखा सकता है। ये बेस्ट लेवल आपके लिए निकल करके आ रहा है। अगर आप यहाँ से देखोगे तो मार्केट ने यहाँ से एक अपसाइड का मोमेंटम स्टार्ट हुआ था, दोबारा मार्केट जब इसी जोन में आ गया तो दोबारा अपसाइड का मोमेंटम स्टार्ट हुआ है। अभी ये लेवल के करीब मार्केट जो है आकर रुका हुआ था। अगर इस लेवल को भी ब्रेक करता है तो नीचे के साइड में मल्टीपल सपोर्ट लेवल हम लोगों को मिल रहे हैं। तो इमीडिएटली इस लेवल पर कुछ करने की कोशिश मत कीजिए। Price action point of view से कुछ अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलेगा तो LIVE MARKET में मैं अपने Telegram Channel में आपको अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है। अभी मंडे के दिन हमारा इंपॉर्टेंट जो रिजल्ट का सीजन चल रहा है तो मंडे के दिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट रिजल्ट कौन से आएंगे, बजाज फाइनेंस का रिजल्ट हम लोग हम लोगों को देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद जो आएगा वो बीपीसीएल का रिजल्ट आएगा और फिर आए आईटीसी का रिजल्ट आएगा। तो ये तीनों नतीजे हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो बजाज का जो रिजल्ट आएगा वो 12 से लेकर ढाई बजे के बीच में आने की आशंका है और बीपीसीएल का जो रिजल्ट है वो साढ़े तीन बजे के बाद आने वाला है। आईटीसी का टाइमिंग मुझे कंफर्म नहीं है, आप में से किसी को पता रहेगा तो वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए। अभी हम लोगों को कौन सा रणनीति अपनाना पड़ेगा bank nifty में, उसको समझने की कोशिश करते हैं। अभी आपके सामने मैंने bank nifty का वीकली चार्ट लगाया हुआ है। जैसा हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ था कि मार्केट ने ये जो गैप है ये गैप फिल करने के लिए मार्केट आ सकता है। इस वीक में मार्केट ने ये गैप फिल कर दिया है। पिछले तीन वीक से मार्केट कंटिन्यूसली डाउन साइड का मोमेंटम बना रहा है। तो इस लेवल के करीब कहीं ना कहीं मार्केट को सपोर्ट लेना चाहिए। इसके पीछे का रीजन है जो फंडामेंटल ट्रिगर हम लोग एक्सपेक्ट कर, कर रहे हैं उस फंडामेंटल ट्रिगर से पहले मार्केट में कुछ बड़ा पोजीशन बनने की आशंका कम है।
अगर कुछ लोगों को मतलब मान लो कि बड़े प्लेयर है, बड़े प्लेयर को बाय भी करना है तो वो फंडामेंटली मार्केट में प्राइस एक्शन को क्लब करते हैं और जब फंडामेंटली ग्रोथ अपॉर्चुनिटी दिखते हैं तभी प्राइस एक्शन में ऑटोमेटिकली उसी तरीके का कैंडल पैटर्न या प्राइस एक्शन बनता जाता है। फॉर एग्जाम्पल अभी हम लोग कंक्लूड कर रहे हैं कि मार्केट एक सपोर्ट लेवल के करीब आ रहा है, मार्केट यहाँ पर रेंज बाउंड होने की आशंका रहेगी, तो इस लेवल को मार्केट जो है वो प्राइस एक्शन में कंफर्मेशन दे रहा है। कैसे उसको समझने के लिए हम लोगों को जाना पड़ेगा डेली चार्ट के ऊपर। अभी आपके सामने मैंने डेली का चार्ट लगाया हुआ है। डेली के चार्ट में अगर आप देखोगे तो मार्केट ने एक गिरावट दिखाई और यहाँ पर जो एक हैमर लाइक कैंडल पैटर्न बन चुका है। तो हैमर लाइक कैंडल पैटर्न हम लोगों को कंक्लूड करता है कि प्रीवियस डे के ऊपर जो बाइंग हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिल चुकी थी, ये अपसाइड के मोमेंटम को मार्केट जो है वो कंटिन्यू करने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पे हम लोगों को मार्केट का साइकोलॉजी ये इंडिकेट कर रहा है कि लगातार जो गिरावट यहाँ पर हो रही थी वो कहीं ना कहीं यहाँ पर अभी कुछ टाइम के लिए रुकने वाली है। तो हमें जो ये वाला वीक है, ये, ये वाला वीक हमारे लिए अहम क्यों है, क्योंकि मार्केट ऑलरेडी गिर चुका है। मार्केट ऑलरेडी गिरने के बाद एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल के करीब मार्केट आ चुका है, प्लस यहाँ पर कुछ फंडामेंटल ट्रिगर हम लोगों के लिए पेंडिंग है। तो ये सभी बातें हमें इंडिकेट कर रही है कि ये गिरावट जो है वो गिरावट कुछ हद तक, कुछ दायरे तक यहाँ पर रुक सकती है और जब इसके बाद ये ट्रिगर मार्केट में एक्टिवेट हो जाएंगे तो हम लोगों को डायरेक्शन क्लियर हो जाएगा। तो इतना क्लियरिटी के साथ अगर हम लोगों को प्राइस एक्शन बता रहा है तो हम लोगों को भी उसी हिसाब से काम करना पड़ेगा। तो अभी सबसे इंपॉर्टेंट बात, कल के दिन bank nifty में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है। सबसे पहली बात, मार्केट में यहाँ पर जो हैमर लाइक कैंडल पैटर्न बन चुका है उसका हाईएस्ट पॉइंट हमारे लिए बहुत ही क्रूशियल रहता है। तो मार्केट में 45,140 का जो लेवल है इसके ऊपर अगर मार्केट निकलता है तो यहाँ पे अपसाइड का मोमेंटम होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। मार्केट में जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट निकल करके आ रहा है वो इंपॉर्टेंट सपोर्ट हम लोगों को नीचे की साइड का निकल करके आ रहा है। तो ये नीचे की साइड का जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है यहाँ पर हम इसको मार्क कर देते हैं। तो मार्केट में ये लेवल जो है ये क्रूशियल इसलिए बना हुआ है क्योंकि ये एक open interest data point of view से इंपॉर्टेंट लेवल बन चुका है 44,430 का। मार्केट अगर इस लेवल के नीचे निकलेगा तो यहाँ पर ऊपर की साइड में जितने भी लोगों ने बाय किया रहेगा वो यहाँ पर ट्रैप हो जाएंगे, क्योंकि 44,500 के पुट की साइड में one of the highest open interest बना हुआ है। तो मार्केट इस लेवल को डाउन साइड की तरफ कंटिन्यू रख सकता है। ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी कल के दिन हाई प्रोबेबिलिस्टिक रहेंगे आपके लिए। अभी 15 मिनट चार्ट के ऊपर हम लोगों को देखना पड़ेगा कि किस तरीके का मोमेंटम यहाँ पर क्लियर हो रहा है। जैसा हम लोगों ने डेली चार्ट के ऊपर डिस्कस किया हुआ था उसी तरीके का मोमेंटम क्लियर हो रहा है। यहाँ से एक बड़ा सेलिंग हम लोगों को देखने को मिल चुका था। क्लोजिंग के टाइम पर एग्जैक्टली उसी लेवल को मार्केट ने रिस्पेक्ट करके ये लेवल को नीचे के साइड में ब्रेक डाउन साइड का क्लोजिंग दे दिया है। तो यही अपॉर्चुनिटी रहेंगे। तो कल के दिन एक्सपेक्टेड जो मोमेंटम आएगा उसमें कुछ चेंजेस आते हैं तो मैं अपने Telegram Channel में आपको अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। तो ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए और अपने YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो मिलता है नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.